अले थी आप उसे कैसे चेक करेंगे मैं आभी उसे आपको पता था हो तो सबसे पहले आप अपने भ्रोजर को पन करेंगे भ्रोजर को पन करने के बार आप नीचे आएंगे CEN 01 2019 अबडेट्स में CEN 01 2019 आप यहां देख सकेंगे information में use this link for checking application status new लिखा रहा है आप इस पर क्लिक करेंगे इस तरह से interface आएगा इसमें आपको application status पर क्लिक करना है अगर आप अपना password भूल गएं तो forget password पर वे आप क्लिक कर सकते हैं तो application status पर क्लिक करेंगे application status पर क्लिक करने के बाद आपको जितने भी RRB है सभी की link यहां पर दिखेगी जैसे आपने RRB चन्नाई से form भरा है तो आप आप RRB चन्नाई को क्लिक करेंगे RRB चन्नाई के उपर क्लिक करने के बाद आप RRB चन्नाई के website के उपर आ जाएंगे आप कोई भी board से RRB की form भरे हो कोई भी आप आप देख सकते हैं ऊपर लिखान के आप आप अपना रोजिस्ट्रिस्ट्रेसं नमर डालेंगे रोजिस्ट्रेसं नमर डालने के बाद आप Date of Birth में क्लिक करेंगे यही Date of Birth आपका पासवर्ट होगा उसे पहले आप अपने Year को चुरेंगे जैसे मेरा जन्म 1916 में हुआ है तो मैं इसमसे पहले 1916 में क्लिक करूँगा उसके बाद आपको Month चूज करना है जैसे मेरा जन्म अपरेल माह में हुआ है तो अपरेल को चूज करेंगे उसके बाद Date चूज करनी है 14 अपरेल 1996 मेरा जन्म हुआ है तो 14 पर क्लिक करेंगे अब देख सकते हैं जन्मतिती इसमें भरा गया है उसके बाद नीचे एक केपचा दिया हुआ है ग्रीन कलर का उसमें जो कोड लिखावा है आपको इस बॉक्स में वही कोड डाल देनी है यह से इसमें लिखावा है BU HK4 आपको यह डाल देनी है उसके बाद login पे क्लिक करना है login पे क्लिक करते हैं आपको आपको का status दिखाई देगा कि आपका form accept हुआ है या result अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया ता आप हमारे इस वीडियो को जरू सब्सक्राइब किजिगा मेरे चनल को आर आर भी एंटी पीसी की लेटेस्ट अपडेट के लिए